आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं छः महीने के भ्रूण का कितना विकास होता है। छः महीने के आखिर तक आपका बच्चा 11 से 14 इंच के बीच होगा। उसका वजन भी लगभग 500 ग्राम से 750 ग्राम के आसपास होगा। उसके अधिकांश प्रमुख अंग बन चुके हैं और काम कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उसके फेफड़े विकसित नहीं हुए हैं और बच्चा अपने आप सांस नहीं ले सकता। इसलिए इस समय अगर प्रीमेच्योर बर्थ हुआ तो उसे इनक्यूबेटर में रखना होगा, वह अपने आप सांस नहीं ले पाएगा। बच्चा इस समय हिचकी ले सकता है, अपना अंगूठा चूस सकता है। सोने और जागने का एक पैटर्न है जिसे आप आसानी से पहचान सकती हैं। जिस समय आपके पेट में कोई हलचल ना हो तो समझ जाइए बच्चा सो रहा है। उसकी स्किन अब पारदर्शी नहीं रह गई है, पर अभी भी उसकी त्वचा के नीचे फैट की बहुत ज़्यादा परतें नहीं जमी हैं। वह काफ़ी दुबला पतला है। बच्चे की त्वचा झुर्रीदार और लाल रंग की है। उस पर मुलायम बालों की एक परत है। इसके अलावा एक चिकना पदार्थ उसकी त्वचा को घेर रखा है। इसे वर्निक्स कहते हैं, जो गर्भ के तरल पदार्थ से उसकी रक्षा करता है। उसके वास्तविक बाल और उंगलियों के नाखून उगने लगे हैं। बच्चे का ब्रेन तेज़ी से विकसित हो रहा है। उसके पेट में Maconium नाम का काला पदार्थ इकट्ठा हो रहा है। यह उसका पहला मल होगा। इसके अलावा एक विशेष किस्म का फैट, जिसे ब्राउन फैट कहते हैं, वह भी बनना शुरू हो चुका है। यही बच्चे को पैदा होने के बाद ठंड से बचाएगा। तो इस तरह से pregnancy के छठे महीने में भ्रूण का विकास होता है। अगर आपका भी इससे संबंधित कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.